किचन में काम करने का सबका अपना अपना तरीका होता है और सब अपने तरीके से किचन के काम को जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। खास गर्मियों में तो अक्सर हम देखते हैं कि हम अपने जो टाइम टेबल होता है ना, उसे सेट करके रखते हैं किस तरीके से हमें कौन सा काम करना है। खास उसी तरीके से मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे किचन टिप्स लेके आई हूँ। Welcome to my channel, मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के किचन टिप्स आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, जितना हो सके फैमिली फ्रेंड्स साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम देख लेते हैं पहला useful kitchen tips. तो सबसे पहला हमारा किचन तो सबसे पहला tips है एप्पल को लेकर। देखिए हम बाज़ार से एप्पल लेके आते हैं, क्या करते हैं उसको वॉश करते हैं, धोते हैं पानी से और फिर हम खा लेते हैं। बहुत सारे लोग तो काट के खाते हैं और बहुत सारे लोग तो ऐसे उठा के दांत से काट के खा लेते हैं। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी कि एप्पल को देखिए मैंने धो के रखा है और इसमें कैसे गंदगी आपको दिखाई नहीं दे रही है जो हमारे पेट में जा रही है और जो कि हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो मैंने इसे अच्छे से वॉश कर दिया है और पोंछ भी लिया। देखिए कोई गंदगी नहीं दिख रही है। सबसे पहला देखिए आपका दिखा रही हूँ कि जैसे हम स्टिकर निकालते हैं इसमें ग्लू लगा रहता है, तो ग्लू पेपर तो निकल गया लेकिन ग्लू नहीं निकला, अभी भी इसके ऊपर है। फिर भी हम क्या करते हैं पेपर निकाल के खा लेते हैं। चलिए पहले जो गंदगी हमारे पेट के अंदर चली गई और दूसरी और दूसरी गंदगी जाती है बिना छीले एप्पल खाने से। देखिए आप जब भी सेब खरीदने जाइए तो दुकान वाले क्या कहते हैं, उनके पास बहुत सारा सेब होता है, एप्पल होता है, तो वो लंबे टाइम तक एप्पल को सही रखने के लिए कि ख़राब ना हो उसके ऊपर वैक्स की कोटिंग की जाती है। ये सभी सेब वाले करते हैं, जिनके पास भी फ्रूट्स होते हैं ना, कुछ कुछ ना कुछ ऐसे केमिकल यूज़ करते हैं जिससे उनके फ्रूट ख़राब ना हो। उसी तरीके से एप्पल को लंबे टाइम तक सही रखने के लिए उसके ऊपर वैक्स की कोटिंग की जाती है और ये वैक्स हमारे पेट में सीधा चला जाता है। तो जब भी एप्पल ख़रीद के लेके आए आप इस तरीके से स्क्रैप करके ज़रूर देखिएगा। आप येलो वाली, ग्रीन वाली जो भी एप्पल खाते हैं ना वो ले आइएगा, आप एक बार करके देखिएगा, फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि मैंने आपको सही बताया था या नहीं। तो आज के बाद कभी भी जब भी आप एप्पल खाइएगा इस तरीके से छिलका निकाल के खाइए, बच्चों को भी छिलका निकाल के ही दीजिएगा। पहले मैं भी सोचती थी कि एप्पल को छिलका सहित खाना हेल्थ के लिए अच्छा होता है, बट जब से पता चला मैं छिलका निकाल के खाती हूँ, बच्चों को भी ऐसे ही देती हूँ। I hope ये छोटा सा tips आपको अच्छा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ आगे भी ज़रूर शेयर करिए ताकि ये जानकारी सभी तक पहुँचे। तो इसी तरीके से हमारा दूसरा tips है सब्जियों को लेकर। देखिए गर्मी में ना क्या होता है, सब्जियां बहुत जल्दी मुरझा जाते हैं। हम सुबह खरीद के लेके आते हैं, एक से दो घंटे के अंदर देखेंगे वो मुरझा जाएंगे। तो यहाँ पर ये जो भिंडी है ना एकदम सॉफ्ट सी हो गई है, तो इन्हें काटने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, कटते नहीं है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है ना, ठंडा पानी ले लेना है, ठंडा पानी या फिर बर्फ़ ले लीजिए और सब्जियों को इसमें डाल के छोड़ दीजिए। मैंने भिंडी ली है, इसकी जगह आप कोई भी सब्जी अगर थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं, नरम पड़ जाते हैं ना, तो उन्हें इस तरीके से ठंडे पानी में डाल के रख दीजिए एक से दो घंटे के लिए, सब्जी एकदम फ्रेश हो जाएगी। अब यहाँ पर मैंने करेला भी लिया है, आप चाहें तो इसकी जगह टमाटर ले सकते हैं, इसकी जगह आप खीरा ले लीजिए। गर्मी में खीरा काफ़ी जल्दी मुरझा जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं, नरम पड़ जाते हैं, फिर खाने का भी मन नहीं करता है। तो इस तरीके से सब्जियों को थोड़ी देर बर्फ़ के पानी में डाल के रखिए या फिर एकदम ठंडा पानी में भी डाल के रखेंगे ना तो सब्जियां थोड़ी सी अच्छी हो जाएंगी और फिर उसको काटने में और खाने में भी अच्छा लगेगा। ये बहुत छोटा सा tips है, आप एक बार अपना के देखिएगा, आपके बहुत सारे काम जो है ना आसान हो जाएंगे। तो I hope कि ये छोटा सा tips आपको अच्छा लगा हो और आगे भी इसे शेयर ज़रूर करिए, एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला tips है क्लीनिंग को लेकर। तो देखिए हम फ़ोन यूज़ करते हैं ना, हाँ, तो किचन में यूज़ करते हैं तो खासकर उसके ऊपर तेल, घी, मसाले कुछ ना कुछ दाग लग ही जाता है। तो जब हम कैमरा यूज़ करना होता है तो फिर उसे बहुत ज़्यादा रगड़ रगड़ के क्लीन करते हैं। तो कभी कभी क्या होता है कैमरे के ऊपर तेल घी लग जाता है तो हम तो उसे कॉटन कपड़ा से पोंछ लेते हैं लेकिन साफ़ हो जाता है। कॉटन कपड़ा से तो आप करते ही हैं, एक बार ये tips ज़रूर अपना के देखिएगा। आप चाहें तो अगर आपके पास फ़ोन के जो ग्लास है वो भी क्लीन कर सकते हैं या फिर जो आईना होता है उसे भी क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा टूथपेस्ट ले लेना है वाइट वाला, और इसे इस तरीके से टिश्यू पेपर के ऊपर मैंने लगा दिया है। अब सॉफ्ट हल्के हाथों से आपको टिश्यू पेपर से इसे रब कर लेना है और बिना पानी के ही आपके जो फ़ोन है ना बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। पानी बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है, आप एक बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो आपका फ़ोन ख़राब हो जाएगा। बस सॉफ्ट कपड़ा ले लीजिए या फिर टिश्यू पेपर ले लीजिए, इसे अच्छे से रब कर दीजिए और देखिए जो आपका फ़ोन का स्क्रीन है ना एकदम अच्छे से क्लीन हो जाएगा। पहले कैसा था और अभी कैसा है, एकदम अच्छे से क्लीन हो गया। बहुत छोटा सा tips है, इसे अपना के देखिएगा। अगर आपके फ़ोन की स्क्रीन गंदे हो गए हैं तो टूथपेस्ट थोड़ा सा लगाइए और उसे अच्छे से क्लीन कर लीजिए। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला tips है, देखिए जब हमारे पास फ़ोन इस तरीके के, जब हम स्क्रीन टच फ़ोन लेते हैं तो इनमें ना एक खोलने का एक अलग तरीका होता है, इसका सिम निकालने का। देखिए पहले होता था कि बटन दबाओ और खुल जाता था, अब यहाँ पर एक छोटा सा पिन आता है इस तरीके का, छोटा सा पिन होता है और बस इसके अंदर हम इंसर्ट करेंगे ना और ये जो है ना इसके साइड जो बटन है वो निकल जाएगा, सिम निकल जाएगा। तो ये अभी आजकल के फ़ोन में ये सिस्टम है। तो अगर कभी-कभी क्या होता है ना, हमारे पास ये पिन कहीं गुम हो जाता है या फिर हम कहीं रख देते हैं, याद नहीं रहता है, या फिर कहीं जाते हैं तो वहाँ पर ये फ़ोन मतलब ये पिन नहीं हो, तो मैं आपको बहुत बढ़िया tips बता रही हूँ कि इसके बिना भी आप अपने फ़ोन को खोल सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर ले लेना इयरिंग्स। तो इयरिंग्स तो हर लेडीज़ के पास होती है, कोई भी आप ले लीजिए। और इसके पीछे वाला बस जिस तरीके से हमने पिन को डाला है ना उसी तरीके से इयरिंग का पीछे वाला हिस्सा हम इसके अंदर डाल देना। बस हल्के हाथों से आपको दबाना है और ये हमारा जो सिम है एकदम आसानी से निकल जाएगा। मैं आपको पूरा नहीं निकाल के दिखा रही हूँ, बस थोड़ा सा मैंने दबाया और निकल गया। एक बार और करके दिखा देती हूँ, ये देखिए। तो कभी भी आपके पास अगर ये पिन ना हो तो आप जो इयरिंग की मदद से आप फ़ोन को आप खोल सकते हैं। बहुत छोटा सा tips है लेकिन जानकारी रहनी चाहिए और ये छोटी-छोटी जानकारी अगर आपके पास रहे तो आपके काम बहुत ही आसान हो सकते हैं, किसी की हेल्प कर सकते हैं। तो बहुत छोटे tips है, इसे अपनाइएगा और आगे शेयर ज़रूर करिएगा। जितना हो सके इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स से शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम आगे बढ़ते। अगला tips भी बहुत काम का है। देखिए गर्मी में ना किचन में बहुत सारे इंसेक्ट भी आ जाते हैं, जैसे छोटे-छोटे छोटे छोटे मच्छर कॉकरोचेस बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। तो आपको क्या करना है, जब भी आप किचन का काम ख़त्म कर ले रात में तो वहाँ पर आपको एक बर्तन में दो गिलास के करीब पानी ले लेना है और उसमें डाल देना है सरफ। आप चाहें तो इसमें कोई लिक्विड डिशवॉश भी डाल सकते हैं या फिर लिक्विड जो लिक्विड सरफ आता है वो भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच के करीब, छोटी चम्मच के करीब सरफ लिया है। अब इसमें आधी छोटी चम्मच के करीब हम हल्दी डाल देंगे और बस हल्दी डालना है और कुछ नहीं डालना है। और जब हल्दी डालेंगे उसके बाद इससे हम पानी में उबाल आने देंगे। देखिए जैसे हम हल्दी पानी में जो है ना सरफ वाले पानी में हल्दी डालेंगे इसका कलर चेंज हो जाएगा और ये देखिए एकदम लाल कलर का हो गया है। अब ये पानी हम कहाँ यूज़ करेंगे वो मैं आपको बताऊँगी। और ये पानी जो है ना बहुत काम का है। आप जब भी किचन का काम ख़त्म करें रात में इस पानी को बना के रख ले और जब गर्म हो तभी आप इसे अपने जो बर्तन धोने का सिंक है उसमें डाल के छोड़ दीजिए। और उसके बाद नल आपको चालू नहीं करना है, बस इसको डाल के छोड़ देना है। तो जो सिंक होता है उसके छेद में से जितने सारे इंसेक्ट रहते हैं ना बैठे रहते हैं, जैसे हम लाइट बंद करेंगे ना वो सारे निकल के एक बार में हमारे किचन में, किचन को वापस गंदा कर देते हैं। हम तो रात को क्लीन करके सोते हैं लेकिन ये सब रात में बहुत ज़्यादा निकल के आते हैं। तो ये आप ज़रूर अपना के देखिएगा और आप चाहें तो वीक में एक बार कर लीजिए, महीने में तीन से चार बार इसे ज़रूर करिएगा। और इसको डालने के बाद आप पानी मत ऑन कीजिएगा, इसे रात भर ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। तो ये बहुत छोटा सा tips है, इसे अपना के देखिएगा और पसंद आए तो एक प्यारा सा लाइक और कमेंट करके बता दीजिएगा कि आपको इसमें से कौन सी tips अच्छी लगी। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले हम एक बहुत ही प्यारा सा चाय बनाएंगे और ये चाय जो है ट्रेंड में रहने वाला चाय है और ये फाइव स्टार होटल में बनने वाली चाय है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, पानी ले लेना है। तो मैं यहाँ पे दो कप चाय बना रही हूँ तो मैंने दो कप के करीब पानी ले लिया है। अब इस पानी में हम डाल देंगे सौंफ। देखिए हम जब भी चाय बनाते हैं तो सबसे पहले चाय पत्ती ऐड करते हैं या फिर अदरक ऐड करते हैं। यहाँ पे आपको डालना है सौंफ। अब इसे डालने के बाद हमें क्या कर लेना है, पानी को थोड़ा सा उबलने देना है। अब इसमें हम डाल देंगे मिट्टी के दिए, जो हम पूजा में यूज़ करते हैं ना वही दिए लेने हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे चार लिया, आप चाहें तो दो भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आपको चार डालना है। तो मैंने यहाँ पे चारों डाल दिया है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, थोड़ा सा इसे गर्म होने देना है। तो देखिए थोड़ा सा अलग तरीके का चाय है, वायरल चाय है, ट्रेंडिंग में है, तो बनाना तो बनता ही है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। मैंने तो सिर्फ एक ही बार बनाया था, अच्छा लगा था, तो आप लोग साथ मैंने सोचा चलो शेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पर डालना है। अब फ्लेवर ऐड करेंगे। पहले तो हमने सौंफ का फ्लेवर दे दिया, अब इसमें इलायची, अदरक, जो आपके पास चाय का मसाला है वो भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक छोटा इलायची, एक लौंग डाला है। अब इसमें हम डाल देंगे चाय पत्ती। तो यहाँ पे दो से तीन चम्मच के करीब जितनी आपको कड़क चाय चाहिए उतनी चाय पत्ती डाल दीजिए। अब इस लीकर को हमें अच्छी तरीके से पकने देना है सारी चीज़ों को, और साथ में हमें मिठास देना है। तो यहाँ पर मिठास के लिए मैंने गुड़ और चीनी दोनों ऐड किया है। आप चाहें तो सिर्फ चीनी से भी बना सकते हैं या फिर गुड़ से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर अच्छे से देखिए उबालने के बाद एक से दो मिनट उबलने के बाद इसमें हमें दूध डालना है। दूध डालने के बाद फटाफट हमें इसे मिक्स कर लेना है, क्योंकि मैंने गुड़ डाला है तो दूध फटने का डर है। तो बस एक उबाल आएगा और मैं गैस बंद कर दूँगी और ये हमारी मसाले वाली एकदम अलग फ्लेवर की सौंफ वाली चाय बन के तैयार हो गई है। सच में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आया था। एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा गर्मा गर्म ये सौंफ वाली चाय जो फाइव स्टार होटलों में बनाई जाती है। इसमें फाइव स्टार होटल वाली कोई बात नहीं है, बस फ्लेवर अलग है। एक बार ट्राई करिए और इन सारे tips में से कौन सी tips अच्छा लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपसे फिर मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.